नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, शिक्षक उसे सड़क की भांति है, शिक्षक उसे सड़क की भांति है जो खुद वहीं खड़ा रहता है और अपने शिष्य को मंजिल तक पहुंचा देता है। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और मेरे सभी गुरुजनों को हैप्पी गुरु पूर्णिमा। और बच्चों आप भी मेरे गुरु हो क्योंकि मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा है, तो आपको भी हैप्पी गुरु पूर्णिमा। और इसकी सीरीज की जो एनटीए की है, GK by Pardeep Sir का ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना, वहां से आप pdf ले सकते हो। तो आज का हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हरियाणा के खालिस्तान जिले में अरावली पर्वत मुख्य रूप से स्थित, स्थित है। तो ऑप्शन में ना प्यारे बच्चों क्या दिया हुआ था, ऑप्शन के हिसाब से ऐसे क्वेश्चन चूज करने हैं। ऑप्शन में गुरुग्राम था, ऑप्शन में पंचकुला था, ऑप्शन में फरीदाबाद था, ठीक है, ऑप्शन में पंचकुला और आपका यमुनानगर था, यमुना नगर था, ठीक है। फरीदाबाद ऑप्शन में नहीं था प्यारे बच्चों, फरीदाबाद की जगह ना आपका कुरुक्षेत्र था। तो इस हिसाब से है ना जो हरियाणा के खालिस्तान जिले में अरावली पर्वत मुख्य रूप से स्थित है, तो हमें किसके साथ जाना पड़ा, गुरुग्राम के साथ जाना पड़ा। प्यारे बच्चों महेंद्रगढ़ के एरिया में भी अरावली पर्वत श्रृंखलाएं पाई जाएगी, लेकिन ना ये पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र है, इस ये किस रेंज में आते हैं, शिवालिक रेंज में आते हैं। शिवालिक हरियाणा के किस लोकेशन में रहेगी, उत्तर पूर्व में रहेगी। और अरावली हरियाणा के किस लोकेशन में रहेगी, दक्षिण पश्चिम में हरियाणा के क्या रहेगी, अरावली रहेगी। उत्तर पूर्व में हरियाणा में ज्यादा वर्षा होगी और दक्षिण पश्चिम में हरियाणा में कम वर्षा होगी। और शिवालिक की सबसे ऊंची चोटी करो पंचकुला में रहेगी, 1514 मीटर हाइट है। और जो अरावली की है वो कुलताजपुर 652 मीटर हाइट है, नारनौल में रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे प्यारे बच्चों बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन रहेगा। हरियाणा के फरीदाबाद जिले में सूरजकुंड झील किसने बनवाया था? ये प्यारे बच्चों तोमर वंश का एक राजा था जिसका नाम था सूरजमल आए, ठीक है, सूरजमल आए तो सूरजमल कर देना, या अनंगपाल तोमर था, अनंगपाल तोमर या अनंगपाल द्वितीय ने इसका क्या करवाया था, निर्माण करवाया। 10वीं शताब्दी में निर्माण करवाया, ये भी आ सकता है। और प्यारे बच्चों इनके तोमर वंश के इष्ट देवता कौन होते थे, तो इसके इष्ट देवता भगवान सूर्य देव होते थे। और सूरजकुंड मेला 1987 में लगना क्या हुआ था, शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुर्कों ने कॉन्स्टेंटिनोपल पर कब कब्जा किया था? तो प्यारे बच्चों ये तुर्कों ने कस्ततूनिया भी आ सकता है, 1453 ईस्वी में क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया। अब कहते हैं प्यारे बच्चों इसके बाद है ना, मतलब है ध्यान है ना अब सभी का किसकी ओर गया था, भारत की ओर गया था, क्योंकि पहले भारत का तो व्यापार होता था तुर्कों के साथ या अरबों के साथ, और इस पर अधिकार होने से ना वो संबंध टूट गया था। फिर कहते हैं इस कड़ी में चौदह सौ अठानवे ईस्वी में दोबारा भारत आने वाले समुद्री रास्ते की खोज किसने की थी? तो उस शख्स का नाम कोई और नहीं था, वो वास्को डी गामा आया था। कौन आया था? वास्को डी गामा। हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि वास्को डी गामा ने चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत की खोज की। बचपन से ही हम गलत पढ़ रहे हैं। क्या भारत पहले था नहीं? भारत तो सिंधु सभ्यता से भी था, उससे पहले भी था। अरे वास्को डी गामा ने भारत आने वाले समुद्री रास्ते की खोज की थी। कब की थी? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और वास्को डी गामा भारत में ना किस बंदरगाह पर आया था? कालीकट बंदरगाह पर आया था। अब इसे कोझिकोड के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बंदरगाह को? कोझिकोड बंदरगाह के नाम से जानते हैं। केरल में रहेगी। और राजा जमोरिन ने उनका क्या किया था? राजा जमोरिन ने इनका क्या किया था? वास्को डी गामा का स्वागत किस राजा ने किया था? राजा जमोरिन ने वास्को डी गामा का क्या किया था? स्वागत किया था। और प्यारे बच्चों ये भारत से जाते टाइम में ब्लैक पेपर या काली मिर्च ले गया था और जितना इनका खर्चा था उससे साठ गुना ज्यादा महंगी बेची थी, इसलिए पुर्तगाली लोग काली मिर्च को ना काला सोना या ब्लैक गोल्ड बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और हरियाणा वाले मुर्रा भैंस को काला सोना बोलते हैं। और प्यारे बच्चों वैसे एन सी ई आर टी है वो काला सोना पेट्रोलियम को मानती है, इकोनॉमिक्स काला सोना कोयले को मानती है। तो ये क्वेश्चन ध्यान रखना। आगे आता है निम्नलिखित में कौन सी हरियाणा की एक खरीफ फसल नहीं है? ऑप्शन में प्यारे बच्चों सरसों दे रखा था, तो सरसों हरियाणा की खरीफ की फसल है नहीं है। सरसों किसकी फसल रहेगी? रबी की। जो गेहूं के साथ बोली बोई जाएगी वो रबी की फसल है। अगर आपसे पूछे प्यारे बच्चों कपास हो गया, ठीक है, और कपास के साथ आपका प्यारे बच्चों धान हो गया जिसे आप चावल बोलते हो, गन्ना बोलते हो, ये किसकी फसल रहेगी? खरीफ की फसल रहेगी। रबी की फसल को आषाढ़ी फसल के नाम से जाना जाता है और खरीफ की फसल को सावनी फसल के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आएंगे। अभी प्यारे बच्चों आ, मतलब है ना गुरु पूर्णिमा पर जो CET का बैच है ना, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में आप CET का बैच ले सकते हो। मात्र तीन सौ निन्यानवे में चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे कांटेक्ट कर लेना। बाईस टीचरों की टीम है, हर सब्जेक्ट के अलग टीचर मिलेंगे। इससे ज्यादा प्यारे बच्चों मैं आपके लिए कुछ भी नहीं कर सकता, देख लेना अच्छा लगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो श्रम जो आंदोलन संग्रहालय है ना केरल में, ये पेपर में पूछा गया था। अल अलपूजा केरल में, अल अल पूजा केरल में रहेगा। अलपूजा केरल में भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय कहाँ पर रहेगा? अलपूजा केरल में रहेगा। एक मई को जैसे मजदूर दिवस के रूप में पढ़ते हो ना, हरियाणा में विश्वकर्मा डे भी बोल दिया जाता है। हरियाणवी फिल्मों की पहली हरियाणवी अभिनेत्री कौन थी? ये क्वेश्चन आया था, हुड्डा से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया था प्यारे बच्चों, आगामी एग्जाम में भी आ सकता है। सुमित्रा हुड्डा हरियाणवी फिल्मों की पहली हरियाणवी अभिनेत्री कौन थी? सुमित्रा, सुमित्रा हुड्डा है ना। पहली क्या होती थी? हरियाणवी अभिनेत्री होती थी। और प्यारे बच्चों हरियाणवी फिल्मों में सबसे सफल नायक पूछे जाते हैं, वो कौन होते थे? जगत जाखड़ होते थे। सफल नायक कौन होते थे या सफल हीरो कौन होते थे? जगत जाखड़। ये पहली कौन थी? सुमित्रा हुड्डा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणवी फिल्मों के पहले गायक व नायक कौन थे? ये पहले नायक व गायक पूछ रहे हैं प्यारे बच्चों। ये आप बल्हारा से रिलेटेड आपने ये क्वेश्चन पढ़ा होगा। बाल सिंह बलहारा कौन थे? बाल सिंह बलहारा, बाल सिंह, बाल सिंह बलहारा, बाल सिंह बलहारा थे। ये इंपॉर्टेंट है प्यारे। हरियाणवी फिल्मों के पहले गायक व नायक कहे जाते हैं। सफल नायक पूछे ना तो कौन होते थे? जगत जाखड़ होते थे और बाल सिंह बलहारा पहले माने जाते हैं। प्रथम 35 एम एम सिनेमास्कोप हरियाणवी फिल्म निम्नलिखित में कौन सी रही थी? तो प्यारे बच्चों ये हरियाणवी फिल्म कौन सी हुई थी? लाडो सन 2000 में आई थी। ये भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन आगामी एग्जाम में किसी ना किसी एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। कौन सी होती थी? तो लाडो होती थी। कौन सी होती थी प्यारे बच्चों? प्रथम 35 एम एम सिनेमास्कोप हरियाणवी फिल्म निम्नलिखित में कौन सी थी? और प्यारे बच्चों ये लाडो कब आई थी? सन 2000 में कहते हैं राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली फिल्म थी। प्यारे बच्चों सबसे पहले 1968 में हरियाणा की पहली फिल्म आई थी, धरती आई थी। और 1983 में हरियाणा की पहली सफल फिल्म बहुरानी आई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर पिछहत्तर के दशक में वीर सेरा और वीर घटोत्कच आई थी। उन्नीस सौ चौरासी में कौन सी आई थी? चंद्रावल आई थी। तो ये एग्जाम में 35 एम एम पर लाडो आई थी। आगे क्वेश्चन ये पूछा गया था प्यारे बच्चों, खालिस्तान हरियाणा की महिलाओं की एक पारंपरिक वेशभूषा है जिसे विवाह के दुल्हन को उपहार के रूप में दिया जाता है, तो उस वैवाहिक जो वस्त्र है उसे डिमोच बोला जाता है। क्या बोला जाता है? डिमोच हरियाणा की महिलाओं की एक पारंपरिक वेशभूषा है जिसे विवाह में दुल्हन को उपहार के रूप में दिया जाता है, उसे क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? डिमोच के नाम से जाना जाता है। हरियाणा में चांद तारा महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला घाघरा है जो निम्न में किस कपड़े का बना होता है? आपने खद्दर वगैरह के बारे में सुना होगा, चांद तारा वाला क्वेश्चन आया था। ये किसका बना होता है? खद्दर का बना होता है। किसका बना होता है प्यारे बच्चों? आभूषण से और वेशभूषा से क्वेश्चन आते हैं। तो फिर हरियाणा में चांद तारा महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला घाघरा है जो निम्न कपड़े का बना होता है, तो ये खद्दर का बना होता है। किसका बना होता है? खद्दर का बना होता है। बूझनी, ये बूझनी नहीं है, बूझनी है प्यारे बच्चों, जो आपकी दादी परदादी पहनती है ना, तो बूझनी है ना, ये कहाँ पर पहना जाने वाला आभूषण रहेगा? तो बूझनी है प्यारे बच्चों, कान में पहना जाने वाला क्या रहेगा? आभूषण रहेगा। कहाँ पर पहनते हैं? आपको आज की लड़कियों को पता नहीं होगा, अपनी दादी या परदादी से पूछना कि दादी जी से ये बूझनी क्या होती है, तब आपको वो बताएंगे। कानों में पहना जाने वाला क्या रहेगा? आभूषण रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न मुहावरे का अर्थ बताइए। टेम बोल जाना यानी प्यारे बच्चों मर जाना, ठीक है, मर जाना, ठीक है। टेम बोल जाने का अर्थ क्या होता है? मर जाना, इसका क्या रहेगा? शाब्दिक अर्थ रहेगा। कान में काक में छोरा गांव में ढिंडोरा का क्या अर्थ है? इसका ये प्यारे बच्चों हरियाणवी मुहावरों से भी आजकल क्वेश्चन आते हैं, बहुत बार मैंने देखे हैं। इसका मतलब होता है कोई चीज अपने पास में होना, कोई वस्तु, कोई वस्तु पास में होना, पास में होना, कोई वस्तु पास में होना पर उसे ढूंढना, उसे ढूंढना, यानी कोई चीज है ना आपके पास में है और आप उसको ढूंढ रहे हो, उसे बोलते हैं काख में छोरा और गांव में ढिंडोरा। यानी कोई चीज आपके पास है फिर भी आप ढूंढ रहे हो। और प्यारे बच्चों जो चीज आपके पास है और उसे आप ढूंढ रहे हो वो आप सफलता मान सकते हो। सफलता आपके पास में है लेकिन आप ढूंढ रहे हो कहाँ पर मिलेगी। और सफलता प्यारे बच्चों बंद कमरों में मिलती है, और बंद कमरों में ना जो तपेगा ना वही सूर्य बनकर निकलेगा। बंद कमरों में ये नहीं है कि फोन पर वो रील्स देखने लग जाना, सुबह लगना जब तक है वो डेढ़ जीबी खत्म ना हो तब तक देखना, तो वो बंद कमरों में नहीं है। बंद कमरों में पुस्तकें होती है, और जो रियल ज्ञान प्यारे बच्चों पुस्तकों में होता है ना वो कहीं पर भी आपको नहीं मिलता। कोई टीचर आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकता। जब भी बच्चे मेरे पास है ना मिठाई लेकर आते हैं, गुरुजी आपकी वजह से सिलेक्शन हो गया, मैं एक ऐसा टीचर हूँ, मैं कहता हूँ मैं आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकता। आपको अपने मम्मी पापा के सपनों की कदर थी, आपने मेहनत की, उस वजह से आपका क्या हुआ है, सिलेक्शन हुआ है। मैं कभी क्रेडिट नहीं लेता, ना तो आज तक मैंने कभी क्रेडिट लिया है और ना कभी क्रेडिट लूंगा, क्योंकि बच्चे खुद की मेहनत के दम पर जॉब लगते हैं और टीचर एक पथ प्रदर्शक होता है और वो हमें करते रहेंगे, रास्ता दिखाते रहेंगे, मंजिल तक आपको जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, हरियाणा तिलक समाचार पत्र किस भाषा में प्रारंभ किया गया? ये हरियाणा तिलक है ना, ये पंडित श्री राम शर्मा का था। किसका था?
हरियाणा तिलक पंडित श्री राम शर्मा का था। और आपके लिए होमवर्क का क्वेश्चन रहेगा कि ये किस भाषा में प्रारंभ किया गया। हरियाणा केसरी आए ना, हरियाणा केसरी, हरियाणा केसरी समाचार पत्र पूछे ना तो ये बनारसी दास गुप्ता का होता था। किसका था? बनारसी दास गुप्ता, जो हरियाणा के सीएम, डिप्टी सीएम, विधानसभा अध्यक्ष तीनों रह चुके हैं। और हरियाणा, हरियाणा केसरी की उपाधि पूछे किसको मिली थी? हरियाणा केसरी की उपाधि पंडित नेकी राम शर्मा को मिली थी, पंडित नेकी राम शर्मा को मिली थी। और पंडित श्री राम शर्मा की तीन रचना और थी, हरियाणा का इतिहास, तो हरियाणा का इतिहास पुरुष भी ये रहेंगे, हरियाणा नवरत्न, हरियाणा नवरत्न और हरियाणा का इतिहास, हरियाणा नवरत्न, ये भी इनकी क्या रहेगी, पुस्तकें रहेगी। किसकी? हरे ये पंडित श्री राम शर्मा 1899 में झज्जर में इनका जन्म हुआ था। आपको बताना है ये किस भाषा में हरियाणा तिलक प्रकाशित हुआ था। ओ दीपक तुम जलते रहना और देश के नवीन त्याग चाहिए के लेखक कौन है? ये भी क्वेश्चन प्यारे बच्चों आगामी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ओ दीपक तुम जलते रहना और देश के नवीन त्याग चाहिए के लेखक कौन है? तो आज आपके लिए ये दो क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिए हैं। ओ दीपक तुम जलते रहना, क्योंकि प्यारे बच्चों ये तो मैंने बहुत बार करवा दिया, ये नया क्वेश्चन है। इनका जो जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में करना होगा और जो सबसे पहले करेगा उसका नाम है ना कल मैं वीडियो में लूंगा। हरियाणा की मुख्य मौसमी नदी घग्गर से होकर राज्य में प्रवेश करती है। हरियाणा की मुख्य मौसमी नदी घग्गर है ना, वो कहाँ से होकर राज्य में प्रवेश करती है? तो घग्गर है ना, ये कालका से होकर, घग्गर है ना हरियाणा, क्योंकि घग्गर मौसमी नदी है, ये कालका से होकर ना कहाँ पर प्रवेश करती है? पंचकुला में। ये निकलती कहाँ से है? डागशाही की पहाड़ी से निकलती है। और डागशाही की पहाड़ी गुरुजी कहाँ पर रहेगी? हिमाचल प्रदेश में रहेगी। खालिस्तान नदी घग्गर की मुख्य उपनदियों में से एक है। यह पंचकुला जिले में बहती है और पिंजौर के पास घग्गर नदी में मिलती है। तो ये नदी कोई और नहीं, कौशल्या नदी रहेगी। कौन सी नदी रहेगी? कौशल्या नदी। तो कौशल्या नदी घग्गर नदी की प्रमुख मुख्य उपनदियों में से है। पंचकुला जिले में बहती है और पिंजौर के पास घग्गर नदी में मिलने का क्या करती है? काम करती है। हरियाणा की प्रमुख मौसमी नदी कौन सी है? मैंने बताया है हरियाणा की प्रमुख मौसमी नदी कौन सी हो जाएगी? घग्गर हो जाएगी। और हरियाणा की मुख्य नदी पूछे ना, हरियाणा की मुख्य नदी कौन सी है? तो हरियाणा की मुख्य नदी यमुना हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? यमुना हो जाएगी। या हरियाणा की पूर्वी सीमा पर कौन सी नदी बहती है? यमुना नदी बहती है। और यमुना कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री उत्तराखंड से निकलने का यमुना काम करती है।
ये पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त, ये सरस्वती नदी पुनर्जीवित सक्रियता से सक्रियता से शामिल थे। ये दर्शन लाल जैन थे। पीछे दर्शन लाल जैन का क्या हो गया था? दर्शन लाल जैन, इनको पुरस्कार भी मिला था। दर्शन लाल जैन का क्या हो गया था? निधन हो गया था। तो सरस्वती नदी पुनर्जीवन प्रकलन में सक्रियता से शामिल थे। हम ऐसी महान विभूतियों को क्या करते हैं? नमन करते हैं। नमन है दर्शन लाल जैन जी को, जिन्होंने नदी के लिए ना इतना सब है किया। लोग है ना पेड़ों के लिए नहीं करते, इन्होंने नदियों के लिए इतना सब कुछ किया था। और अमृता देवी को मैं नमन करता हूँ प्यारे बच्चों, उनकी सात तीन सौ तिरसठ बिश्नोई क्या हो गए थे, पेड़ों के लिए शहीद हो गए थे। अमृता देवी की चेयर गुरजम्बेश्वर यूनिवर्सिटी हिसार में लगाई गई है, जो उन्नीस सौ पचानवे में बनी थी। चौधरी भजन लाल ने उसका इनोग्रेशन किया था। आजकल उसे Gurjambeshwar science and technology university के नाम से जाना जाता है। गुरजम्बेश्वर भगवान को किसका अवतार माना जाता है? भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। हरियाणा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कोई आपको सोचने की जरूरत ही नहीं है, यमुना नदी है ना, हरियाणा की क्या रहेगी? सबसे लंबी नदी रहेगी। ये हरियाणा को किससे अलग करती है? उत्तर प्रदेश से अलग करती है। 320 किलोमीटर हरियाणा और यूपी के बीच में, तो ये किससे अलग करती है? हरियाणा को यूपी से अलग करती है। आगे आता निम्न में कौन सी नदी हरियाणा की है? तो इसमें ना प्यारे बच्चों इसमें हरियाणा की दिया गया था, कौन सी नदी है? तीन नदी है ना, और दे दी थी इसमें गोमती नदी दे दी थी, ठीक है, गंगा नदी दे दी थी, ठीक है, और उसमें ना दे दी गंडक नदी दे दी थी। गंडक नदी को पहले है ना किस नाम से जाना जाता था? सदा नीरा के नाम से जाना जाता था। और एक दे दी प्यारे बच्चों आपकी चोटांग नदी, ठीक है, चोटांग नदी। तो चोटांग नदी का संबंध कहाँ से रहेगा? या वो हरियाणा की सरस्वती नदी दे देगा, तो सरस्वती नदी का संबंध या चोटांग का हरियाणा से रहेगा, बाकी का संबंध हरियाणा से नहीं है। लेकिन बाण गंगा तीर्थ पूछे ना तो वो कहाँ पर रहेगा? कुरुक्षेत्र में बाण गंगा तीर्थ रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में कौन सी नदी घग्गर नदी की ट्रिब्यूटरी उपनदी नहीं है? ये घग्गर नदी की उपनदी इसने पूछा था, जो मारकंडा हो गई और जो टांगरी है घग्गर की क्या रहेगी उपनदी? मारकंडा, कौशल्या, चोटांग। मारकंडा, मारकंडा, कौशल्या, कौशल्या और चोटांग, ये प्यारे बच्चों घग्गर नदी की मुख्य उपनदी है। और साथ में था यमुना, तो यमुना घग्गर नदी की क्या नहीं रहेगी, उपनदी नहीं रहेगी। लेकिन हरियाणा में दो प्रमुख नदी पूछे तो आप गंगा और आप सॉरी यमुना और घग्गर कर सकते हो। क्या कर सकते हो? यमुना और घग्गर कर सकते हो। घग्गर नदी को प्रदूषण मिटाने के लिए सरकार ने जो दो उपक्रम शुरू किए उसका नाम क्या रहेगा? तो उसका नाम रहेगा प्यारे बच्चों, एक ऑपरेशन शुरू किया था और उसका नाम भी एग्जाम में एक बार पूछा गया था, घग्गर एक्शन प्लान। उसको क्या कहा गया था? घग्गर, घग्गर एक्शन प्लेन के नाम से फेमस हुआ था। किस नाम से फेमस हुआ था? घग्गर एक्शन प्लेन के नाम से फेमस हुआ था। घग्गर नदी को प्रदूषण मिटाने के लिए सरकार ने जो उपक्रम शुरू किया तो उसका नाम क्या रहेगा? घग्गर एक्शन प्लेन के नाम से उसको जाना गया था। आगामी एग्जाम में ये क्वेश्चन प्यारे बच्चों आएगा। नदी को दिल्ली में नजफगढ़ नाला भी कहा जाता है, तो साहिबी नदी को, कौन सी नदी को? दक्षिण हरियाणा की जो प्रमुख नदी है साहिबी नदी, तो साहिबी नदी को ना दिल्ली में किस नाम से जाना जाता है? नजफगढ़ नाला के नाम से जाना जाता है। साहिबी नदी को किस नाम से जाना जाता है? दिल्ली में नजफगढ़ नाले के नाम से साहिबी नदी को हम जानते हैं। निम्न में कौन सी नदी मारकंडा नदी की उपनदी है? तो इसने किस नदी की उपनदी पूछा है? मारकंडा नदी की उपनदी। ये भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि ये पेपर में पूछा गया था, आगामी एग्जाम में भी आ सकती है। मारकंडा नदी की उपनदी पूछने का काम किया था। उपनदी बेंगना नदी रहेगी। कौन सी नदी रहेगी? बेंगना नदी। बेंगना नदी है ना, ये मारकंडा नदी की उपनदी रहेगी। और मारकंडा नदी का पुराना नाम क्या होता था? अरुणा। और अंबाला में सिंचाई है ना इसी नदी द्वारा होती है। और मारकंडा नदी को पुराने टाइम में शाहाबाद मारकंडा के नाम से भी जाना जाता था। ये था आज का टॉपिक। और प्यारे बच्चों आज का टॉपिक कैसा लगा आप हमें ना कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि जब तक आप कमेंट नहीं करोगे ना तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि ये लेक्चर कैसा रहा। और आपके सुजेशन सादर आमंत्रित रहेंगे। दोबारा प्यारे बच्चों आपको सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि मेहनत का कोई अल्टरनेट नहीं होता। और जब जॉब लग जाओगे ना उसके बाद की दुनिया एक अलग ही दुनिया होगी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, लव you all.